फरहान साबिर को जज विशाल देदलानी से मिले कड़वे कमेंट्स और देदी ये हिदायत जी हाँ दोस्तों हर बार खर कंटास्टेंड की परफार्मेंस अच्छी हो ऐसा संभव नहीं है और इस बार दिन खराब था फरहान साबिर का मौका था कल्यानानन्द स्पेशल एपिसोड का और मंच के महमान बने थे आननजी भई एक तरफ जहां कई सारी अच्छी परफार्मेंसेस हुई लाज की संजराबट की तो वहीं कुछ परफार्मेंसेस एवरेज भी रही जिसमें थे एक इंजल चतर जी और दूसरे रहे फरहान साबिर जी हां फरहान साबिर ने गाना चुना परदेशियों से ना अखिया मिलाना वैसे इंडियन क्लासिकल पे फरहान साबिर की काफी अच्छी पकड़ है उनके audition performance को देखकर लगा था कि ये शो में धमाल मचाने वाले हैं पर शायद उन्हें उनके zone के गाने नहीं मिल पा रहें और इस बार भी ऐसा ही हुआ फरहान साबिर की जो performance थी वो इतनी अच्छी sound नहीं कर रही थी और यही बात छोटे से कम अंदाज में कहीं महमान आननजी भाई ने और उन्होंने कहा कि best of luck आप इससे भी अच्छा कर सकते थे और इसी के बाद जजब विशाल ददलानी कहते हैं कि हमें ऐसा लगता है कि आप गाने को enjoy नहीं कर रहे कि आप और ज़्यादा तैयारी नहीं कर रहे मुझे पता है और मैं आप पर विश्वास करता हूँ कि आप एक बहुत अच्छे सिंगर है और अगली बार और भी ज़्यादा दमखं के साथ आएंगे इस तरह से विशाल ददलानी ने उन्हें ये बड़ी हिदायत दे डाली तो दोस्तों इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या रहा है कि आपको भी लगता है कि फरहान साथिर को सही तरीके के गाने नहीं दिये जा रहे आपकी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं शुक्रिया